नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशन नाउ, मैं हूं आपके साथ श्वेता सिंह। इस बुलेटिन की शुरुआत करेंगे पंजाब से जुड़ी खबर के साथ। और आपको बता दें कि पंजाब कांग्रेस में लगातार एक बार ऐसा लगा था कि नया मुख्यमंत्री मिलने के बाद सब कुछ ठीक हो जाएगा, सारी चीजें सुव्यवस्थित चलने लगेंगी और जो आगामी विधानसभा चुनाव है उस पर पूरी पार्टी का ध्यान होगा। लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि पंजाब कांग्रेस में नवजोत सिंह सिद्धू के पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद पंजाब की राजनीति में दोबारा से जो उथल-पुथल है वो शुरू हो चुकी है। सिद्धू के पांच करीबियों ने, जिनमें से दो कैबिनेट मंत्री हैं, ने एकजुटता दिखाते हुए अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अब सबकी निगाहें पंजाब कैबिनेट की होने वाली बैठक पर टिकी हुई हैं। और आपको ये भी बताते चले कि बीती रात कांग्रेस के कई विधायक नवजोत सिंह सिद्धू के आवास पर इकट्ठा हुए। हालांकि इन सब के बीच कांग्रेस आला कमान की खामोशी बरकरार है, लेकिन इन सब के बीच आपको बता दें कि सीनियर नेता ऑल इज वेल की बात भी दोहरा रहे हैं। इतना सब कुछ होने के बाद भी जो वरिष्ठ नेता हैं वो ऑल इज वेल की बात लगातार दोहरा रहे हैं। सूत्रों का दावा है कि आला कमान ने सिद्धू के इस्तीफे को अभी स्वीकार नहीं किया है और पार्टी आला कमान ने राज्य कांग्रेस इकाई से कहा है कि वो पहले ये जो कुछ भी चल रहा है अपने स्तर पर मामले को सुलझाएं, सुलझाने की कोशिश करें। वहीं पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा है कि सिद्धू कांग्रेस छोड़कर दूसरी पार्टी में शामिल होने के लिए जमीन तैयार कर रहा है।
We have nothing to worry. Everything will be all right.
So many Congress leader coming out to support, in support of Mr.
No, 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 nothing.
Sidhu.
Not you, you are satisfied. Nothing to worry. Everything will be all right.
और अगर सूत्रों की माने, सूत्रों का दावा ये भी है कि कांग्रेस आलाकमान ने अभी तक नवजोत सिंह सिद्धू का इस्तीफा मंजूर नहीं किया है। सूत्रों का ये भी कहना है कि पार्टी आलाकमान ने राज्य कांग्रेस इकाई से कहा है कि वो अपने पहले अपने स्तर पर ये सारी उथल-पुथल है, जो परेशानियां, उसको सुलझाने की कोशिश करे। आज सुबह आपको बता दें कि साढ़े दस बजे के करीब पंजाब कैबिनेट की बैठक भी बुलाई गई है।
There are some issues, ਇੱਕ ਦੋ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਮਿਸਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਰਹੀ, ਟੁੱਟਿਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਇੱਕ minute, let me complete, let me complete. ਉਹ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਉਹ ਥੋੜਾ ਲੈਕ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਐਸੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੱਲ ਨੂੰ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਸਲਾ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਹੋ ਜਾਏਗਾ।
तो आपको बता दें, सूत्रों का ये भी दावा है कि भले ही पंजाब कांग्रेस प्रमुख navjot singh sidhu ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, लेकिन कांग्रेस आला कमान ने उनके इस्तीफे को मंजूर नहीं किया है। और साथ ही साथ ये भी कहा है कि सबसे पहले क-, पंजाब में जो कुछ भी चल रहा है उसे सुलझाने की कोशिश करे पंजाब इकाई। इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि navjot singh sidhu अकेले नहीं अपने पद से इस्तीफा देने वाले, बल्कि कुछ ही घंटों के बाद navjot singh sidhu के इस्तीफे के कुछ ही घंटों के बाद आपको बताएं कि उनके पांच जो सहयोगी हैं उनके, उनका भी जो इस्तीफा है वो अपना इस्तीफा उन्होंने सौंप दिया है। इस्तीफा देने वालों में से दो कैबिनेट मंत्री भी हैं आपको बता दें, और तीन पंजाब कांग्रेस के पदाधिकारी हैं। तो केवल navjot singh sidhu ही नहीं बल्कि जो उनके सहयोगी हैं पांच, उन्होंने भी अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इसमें से दो कैबिनेट स्तर के मंत्री हैं, कैबिनेट के मंत्री हैं। दूसरी तरफ इस्तीफा देने वाले कैबिनेट मंत्री परगट सिंह और Razia Sultana ने रविवार को ही मंत्री पद की शपथ ली थी। अभी-अभी पंजाब कांग्रेस पंजाब राज्य को नया मुख्यमंत्री मिला, कैबिनेट मिला, लेकिन navjot singh sidhu के इस्तीफे के बाद मंत्रियों की भी जो इस्तीफा है मंत्रियों का, उसका भी तांता लग गया है।
नहीं देखो, मुझे तो पता क्या, सभी को पता था कि कुछ ऐसा है जिसमें गड़बड़ थोड़ी सी होने वाली है और हुई है। नवजोत सिद्धू जी वसूलों के आदमी हैं, उनको कोई लालच नहीं है और वो, वो पंजाब और पंजाबियत के लिए लड़ रहे हैं।
और अब आपको बता दें कि, अ, navjot singh sidhu के इस्तीफा देने के बाद पंजाब कांग्रेस के जो पूर्व अध्यक्ष हैं सुनील जाखड़ ने सिद्धू के खिलाफ हमला बोल दिया है और कहा है कि सिद्धू ने पार्टी का भरोसा तोड़ा है। आपको ये भी बता दें कि अपने त्यागपत्र में सिद्धू ने जिक्र किया है कि वो पंजाब के भविष्य से कभी समझौता नहीं करेंगे। जाखड़ ने इस पर तंज करते हुए ट्वीट किया और लिखा कि ये सिर्फ क्रिकेट नहीं है, इस पर पूरे एपिसोड में जिस बात से समझौता किया गया है वो है कांग्रेस लीडरशिप की ओर से पीसीसी अध्यक्ष पर विश्वास, यानी पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष पद पर विश्वास। कोई भी भरोसे के इस उल्लंघन को सही नहीं ठहरा सकता है। तो एक तरफ जब इस्तीफा देने के बाद सिद्धू ने ये अपनी तरफ से इस बात का जिक्र किया कि वो भविष्य में पंजाब से, पंजाब के भविष्य से कभी समझौता नहीं कर सकते, उस पर पंजाब के पूर्व जो कांग्रेस अध्यक्ष हैं सुनील जाखड़, उन्होंने उस पर हमला बोलते हुए कहा है कि ये एक सिद्धू पार्टी का भरोसा तोड़ रहे हैं, इन्होंने पार्टी का भरोसा तोड़ा है और ये सिर्फ क्रिकेट नहीं है। जाखड़ की तरफ से ट्वीट में ये भी लिखा गया कि ये सिर्फ क्रिकेट नहीं है, इस पूरे एपिसोड में जिस बात से समझौता किया गया है वो निश्चित तौर पर कांग्रेस लीडरशिप है।